Hello my little friends, आज मैं आपको पदेन रा की मात्रा सिखाने जा रही हूँ। इससे पहली वीडियो में हमने आपको रेफ रा की मात्रा सिखाई थी। रेफ में और पदेन में क्या फर्क होता है ये आप सबसे पहले जान लीजिए। रेफ में रा आधा होता है, लेकिन पदेन में रा पूरा होता है और ये आधे अक्षर के पीछे लगता है। लेकिन नियम कुछ अलग है, आप देखेंगे तो आपको थोड़ा सा ये अटपटा लगेगा कि जिस अक्षर को हम आधा कह रहे हैं वो लिखा तो पूरा जाता है और उसके नीचे हम लगाते हैं इसको, तो इसका यही नियम है। लेकिन याद रखिए, बोलने से आपको फर्क पता चल जाएगा कि रा को हम पूरा बोलते हैं और अक्षर को हम आधा बोलते हैं। एक तो आपको ये ध्यान में रखना है। दूसरी बात कि जो पदेन रा होता है वो दो तरीके से लगता है। एक तो जैसा कि आप एग्जाम्पल में देख रहे हैं, नीचे लगाया जाता है। पता है इसको पदेन क्यों कहते हैं? पद का मतलब होता है पैर, और किसी भी अक्षर का पैर तो नीचे होता है, सबके पैर नीचे होते हैं, तो इसीलिए इसे नीचे लगाते हैं। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट ये है कि ये कभी तो ऐसे एक लाइन में लगता है, कभी इस प्रकार से उल्टा वी टाइप लगता है, तो उसका भी नियम है। जब हम इसे केवल एक लाइन लगाते हैं तो वो उन अक्षरों में लगता है जिनमें स्टैंडिंग लाइन होती है, खड़ी हुई लाइन होती है, जैसे क, प, ल, फ, त, य, इन सब में ये चूंकि खड़ी लाइन होती है उसके ऊपर इसे लगाते हैं। लेकिन जिनमें इस प्रकार से उल्टा यू टाइप लगता है वो लगता है टवर्ग में, ट, ठ, ड, ढ। ये अलग बात है कि ढ वाले अक्षर बहुत ही कम हैं और ट और ड वाले अक्षर भी वो हैं जो अंग्रेजी भाषा से हिंदी में आएंगे, जैसे ट्रक है, ट्रेन है, ड्राइवर है, ड्रामा है। लेकिन नियम हमें पता होना चाहिए कि इनमें आपको इस प्रकार से लगाना होता है क्योंकि इनमें स्टैंडिंग लाइन नहीं होती। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये हमेशा पदेन रा उस अक्षर के पीछे बोला जाता है जिस पे इसे लगाते हैं, लेकिन जो रेफ रा होता है वो उस अक्षर से पहले बोला जाता है जिस पर उसे लगाते हैं। तो अभी और आप अभ्यास देखेंगे, करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। च, क, र, चक्र। रा पूरा है और का आधा है, चक्र।
फ, र, आ, रा, क, फ्राक। फा में फ में रा हम पूरा लगाएंगे तो साउंड क्या आ रही है? फ्र, फ्राक। ट, इसको हमें जल्दी से बोलना है। ट, र, अब ट में रा लगा के बना ट्र। क्या साउंड आई है? ट्र। क, ट्रक। प, र, ए, रे। अब पा में रा लगा तो क्या बना? प्र। और ए की मात्रा लगी तो क्या बन गया? प्रे। स, प्रेस। च, आप देख रहे हो इस पे अंकी बिंदी लगी हुई है। चन, द, र। अब द में द, क्योंकि आधा है ये, द र लगा तो क्या बना? द्र। मा, चंद्रमा। जहां भी हम रा लगा रहे हैं उस साउंड को आपको ध्यान से सुनना है, तभी आप इसको सही प्रकार से पढ़ पाएंगे। ड, र, क्या साउंड बनी? ड्र। म, ड्रम। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि ट, ड, ढ इनमें रा नीचे की साइड में लगता है और आप देख ही रहे हैं किस प्रकार से इसको, क्या इसकी शेप होती है और किस प्रकार से लगाया जाता है। ड, र, ड्र, आ, ड्रा, प, र, ड्रापर। क, र, अब का, क में रा लगा तो क्या बना? क्र, ई, क्री, क, ए, के, ट, क्रिकेट। ट, र, अब ट में रा हम जोड़ेंगे तो क्या बना? ट्र, ए, ट्रे, क्योंकि टा पे रा पे ए की मात्रा लगी लगाएंगे तो आपको लगेगा कि जैसे टा पे लगा रहे हैं, लेकिन ये टा पे नहीं लगी है, ये रा पे लगी है, तो इसलिए ट्रेन, रे, रे की साउंड आ रही है, ये आपको ध्यान में रखना है। ट्रेन, ट्रेन। ड, र, क्या बन गया? ड्र, आ, ड्रा, ई, व, र, ड्राइवर। तो इस प्रकार से आपको ये रा लगाने, आ, आ, लगाना कैसे लगाते हैं समझ में आ गया होगा, लेकिन अभी हम और बहुत सारा अभ्यास करेंगे ताकि आप बिल्कुल ही परफेक्ट हो जाएं। चलिए और शुरू करते हैं और अभ्यास करते हैं। उ, ग, र। अब ग में रा लगा तो क्या बन गया? ग्र, उग्र। क्योंकि अगर आप इसको गा को शॉर्ट ध्वनि से नहीं बोलेंगे, आधा नहीं बोलेंगे, तो ये क्या बन जाएगा? उगर। जबकि ये उगर नहीं है, उग्र। गा आधा है। उ म र, म में रा लगा म्र, तो क्या बन गया पूरा? उम्र। उम्र नहीं है, उम्र तो पूरा लिखा जाएगा उमर, लेकिन इसमें माँ आधा है तो उम्र। व क र, क में र लगा क्र, वक्र। भ, अब ये भ आधा है तो मुझे कैसे बोलना होगा? भ र भ्र म भ्रम। क र क्र म क्रम। व र व्र त व्रत। अ ग र, अब ग में रा लगाएंगे तो क्या बनेगा? ग्र, अग्र। च क र, क में रा लगा तो क्या बन गया? क्र, चक्र। फि क र, और क में रा लगा क्र, फिक्र, फि क्र फिक्र। प र प्र ण प्रण। प र प्र आ प्रा ण प्राण। ग र, तो क्या बना? ग्र, आ ग्रा म ग्राम। ड र ड्र म ड्रम। ट र ट्र आ ट्रा म ट्राम। ट र, र लग के क्या बनेगी साउंड? ट्र क ट्रक। प र, प में रा लगा क्या बन गया? प्र, ए प्रे स प्रेस। प र प्र ति ज्या, ज्या लिखा है ये जा और या, ये आप संयुक्त शब्दों में पढ़ेंगे, इसको ज्ञा भी बोलते हैं, लेकिन ये जा और या से मिलके बनता है तो इसको ज्या भी बोला जाता है, लेकिन आप इसे इसे ज्ञा भी पढ़ा जाता है। प्रतिज्ञा।
प्रतीक्षा, ये का और शा से बनता है, ये भी आप संयुक्त अक्षर में पढ़ेंगे, प्रतीक्षा। ये शा में जब रा लगाते हैं तो आप देख रहे हो शा आधा कैसे बनेगा, ध्यान से देखना इस चीज को। श र श्र व ण, श्रवण। भ र भ्र म ण भ्रमण। प्र को प प्रकोप। प्र मो द प्रमोद। स स म्र आ म्राट सम्राट। प्रभात प्रभात। प्रकाश प्रकाश। क्र म आ, अब अंकी बिंदी भी है तो मा क क्रमांक। अंकी बिंदी किसकी आवाज आती है इसमें? ना की आवाज आती है। क्रमांक। वि क क र ए रे यानी कि क्रे ता विक्रेता। प्रति दि न प्रतिदिन, क्योंकि दोनों पे छोटी की मात्रा है तो ति दी। अगर आप छोटी की मात्रा और बड़ी की मात्रा का ध्यान रखें तो क्या बनेगा? प्रतिदिन। प्रतिदिन तो होता नहीं है, तो प्रतिदिन। प्रति प्रतिकूल प्रतिकूल। अगर छोटे की मात्रा भी से पढ़ते तो क्या बन जाता? कुल, प्रतिकूल। लेकिन कूल मात्राओं के साउंड पे ध्यान देना है हमें, ये नहीं रटना होता है कि छोटा हुआ है बड़ा हुआ है छोटी बड़ी है, साउंड पे ध्यान देना होता है। प रि श्र, ये तो मैंने अभी बताया आपको, शा में रा लगेगा तो श्र। म परिश्रम। आ क्र, क मेरा लगा तो क्र म ण आक्रमण। क र क्र ई की मात्रा लगी तो क्या बन गया? क्रि स क्रिसमस क्रिसमस। द, अब इसे जल्दी से हम इसमें पढ़ेंगे क्या होगा ये, क्योंकि आधा होता है। द र ओ द्रो, क्योंकि दा में रा लगा तो क्या बना? द्र। जब आधे दा में हम रा लगाएंगे द्र, ओ की मात्रा लगने से क्या बन गया? द्रो णा द्रोणा चा र य चार्य द्रोणाचार्य।